Hey guys welcome back to my channel. तो आज के इस वीडियो में आपको रिव्यू दूँगा T500 smart watch का, जो कि मैंने मीशो से परचेज़ की है जस्ट थ्री फिफ्टी रुपीज़ में। और थ्री फिफ्टी रुपीज़ के हिसाब से मेरे को ये वॉच काफ़ी वर्थ इट दिखी, क्योंकि इसके अंदर कॉलिंग फीचर्स भी अवेलेबल है। बाकी बॉक्स की बात करें तो बॉक्स क्वालिटी अच्छी लग रही है as compare to other watch in the same price segment, तो फिर बॉक्स क्वालिटी अच्छी दिख रही है। बाकी यहाँ पे इसके बॉक्स को एक बार ओपन करके चेक करते हैं। ओके, सो सबसे पहले यूज़र मैनुअल देखने को मिल जाएगी और यूज़र मैनुअल में एप्लीकेशन का बारकोड प्रोवाइड किया हुआ है। फिट प्रो एप्लीकेशन का सपोर्ट है इस स्मार्ट वॉच के साथ। उसी के साथ इस वॉच के लिए आपको चार्जिंग केबल देखने को मिल जाएगी और यहाँ पे चार्जिंग डॉक देखने को मिल जाता है और यहाँ पे मैग्नेटिक टू पिन प्रोवाइड की हुई है, जिसकी मदद से इस वॉच को चार्ज कर सकते हो। पर्टिकुलरली इस टाइप के चार्जर मेरे को पसंद नहीं आते क्योंकि वॉचेस के ऊपर स्क्रैचेस लग जाते हैं, तो थोड़ा ठीक ही है। बाकी यहाँ पे अपन स्टेप्स चेक कर लेते हैं एक बार। स्टेप्स की क्वालिटी यहाँ पे एवरेज है, ठीक ठाक स्टेप्स देखने को मिल जाएँगे। सिलिकॉन स्टेप्स प्रोवाइड किए हुए हैं इस स्मार्ट वॉच के साथ। उसी के साथ यहाँ पे ये वॉच देखने को मिल जाएगी, तो इसे चेक कर लेता है। ओके, सो वॉच यहाँ पे इस टाइप से देखने को मिल जाएगी और एक बार मैं स्टेप्स को इंस्टॉल कर लेता हूँ। यहाँ पे स्टेप्स वैसे मेरे को लगता है कि इंस्टॉल करने में थोड़ी प्रॉब्लम तो आएगी क्योंकि स्टेप्स क्वालिटी अच्छी नहीं है। हाँ, तो प्रॉब्लम तो आ ही रही है, लाइक इतने आराम से नहीं लगेंगे इसके स्टेप और आई थिंक आपको बाहर से परचेज़ करने होंगे। 44 mm के कोई भी स्टेप्स इस वॉच के साथ आप इंस्टॉल कर सकते हो। तो इसके साथ जो आते हैं इनकी क्वालिटी तो काफ़ी ख़राब है, तो इंस्टॉल करने में प्रॉब्लम आ रही है। हो भी नहीं रहा, कोई बात नहीं। यहाँ पे आप देख सकते हो इस टाइप से मेरे से एक हो ही नहीं रहा, कोई बात नहीं, मैं पॉज करके करता हूँ। ओके, सो स्ट्रैप्स को मैंने इंस्टॉल कर दिया है और स्ट्रैप्स के साथ इस टाइप से इसके लुक्स देखने को मिल जाता है। सबसे पहले अगर बात करें इसकी बिल्ड क्वालिटी की, तो यहाँ पे आपको प्लास्टिक बिल्ड देखने को मिल जाती है। इस साइड में टू बटन्स प्रोवाइड किए हुए हैं और दोनों ही वर्किंग है। क्राउन इस वॉच के अंदर वर्किंग नहीं है, इस चीज़ को ध्यान में रखना। बाकी बैक साइड में भी प्लास्टिक बिल्ड प्रोवाइड किया हुआ है और कुछ सेंसर्स प्रोवाइड किए हुए हैं। तो ओवरऑल बिल्ड क्वालिटी इसकी एवरेज देखने को मिल जाएगी। बाकी यहाँ पे अगर बात करें डिस्प्ले की, तो सबसे बड़ी बात तो ये है कि इस वॉच के अंदर काफ़ी मोटे मोटे बेजल्स है और आजकल के टाइम पे इतने बेजल्स तो आई डोंट थिंक किसी को भी पसंद आते होंगे वॉचेस के अंदर। हाँ, अगर ब्लैक कलर में कोई वॉच फेस लगाओगे तो बेजल नज़र नहीं आते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हो बिल्कुल बेजल नज़र नहीं आ रहे, पर अगर आप कोई इस टाइप का वॉच फेस लगाओगे तो हंड्रेड परसेंट काफ़ी मोटे मोटे बेजल नज़र आएंगे। तो ये तो इस वॉच का ड्रॉबैक है कि इसके अंदर काफ़ी मोटे मोटे बेजल्स है। बाकी यहाँ पे स्क्रीन की ब्राइटनेस अच्छी है, ये अच्छी बात है as compare to other watches. इससे पहले मैंने टेस्ट किया था कुछ वॉचेस को, तो स्क्रीन की ब्राइटनेस काफ़ी कम होती थी। आई सेवन ले लो या फिर आई एट ले लो, उनके अंदर स्क्रीन की ब्राइटनेस कम होती थी। वो इशू इस वॉच के अंदर नहीं है, ये बहुत अच्छी बात है। बाकी अगर यूआई की बात करूँ तो नीचे की तरफ स्वाइप करके यहाँ पे आपको नोटिफिकेशन बार देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे राइट और लेफ्ट में स्वाइप करके आप इसके जो वॉच फेसेस है, इनको चेंज कर सकते हो। बाकी इसके स्क्रीन पर टैप करके एप्लीकेशन आ जाते हैं, ऊपर की तरफ स्वाइप करके कंट्रोल पैनल देखने को मिल जाएगा और यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शंस है और दिखने में अच्छा दिख रहा है। बाकी इसमें आप अगर इस साइड में स्वाइप करोगे तो वॉच फेसेस ही चेंज होंगे। तो ओवरऑल यूआई इस वॉच का काफ़ी स्मूथ है, लैग्स वगैरह शो नहीं होते, वो अच्छी बात है। बाकी इस टाइप से यहाँ पे आपको मेन्यू स्टाइल देखने को मिल जाएगी और यहाँ पे भी लैग्स काफ़ी कम शो होता है। ठीक ठीक यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है इसका डिस्प्ले। अगर बात करें इसके बैटरी बैकअप की तो ये वॉच को एक बार फुल चार्ज करके वन डे तक आप यूज़ कर सकते हो और कॉलिंग फीचर को यूज़ करोगे तो हो सकता है सेवन टू एट आवर्स का ही मिले। तो हाँ, बैटरी बैकअप इसका थोड़ा सा वीक है और उतना एक्सपेक्टेड भी था इसके प्राइस रेंज को देखते हुए। बाकी मेन्यू स्टाइल इसके अंदर टोटल थ्री देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पे लिस्ट स्टाइल भी प्रोवाइड की हुई है, उसी के साथ यहाँ पे फोर ऐप्स में भी आपको देखने को मिल जाएंगे। तो इस टाइप से आप मेन्यू स्टाइल्स वगैरह एक्सेस कर सकते हो। बाकी अब मैं इस वॉच को एक बार अपने फ़ोन से कनेक्ट कर लेता हूँ और एक एक करके इसके एप्लीकेशन समझाना स्टार्ट कर देता हूँ। ओके, सो इस वॉच को मैंने फ़ोन से कनेक्ट कर लिया है। अब एक एक करके इसके एप्लीकेशन चेक कर लेते हैं। पहला ऑप्शन है यहाँ पे स्टेप्स का और इस वॉच के अंदर एक्यूरेट पेडोमीटर प्रोवाइड किया हुआ है, तो ये एक्यूरेटली आपके स्टेप्स को काउंट करके बता देगा। उसके बाद है हार्ट रेट और हार्ट रेट सेंसर इसके अंदर फेक प्रोवाइड किए हुए हैं। यहाँ पे जस्ट एक फेक एलईडी लाइट्स प्रोवाइड की हुई है और एक्यूरेसी इस वॉच के अंदर बिल्कुल भी अच्छी नहीं आती। इनफैक्ट ये वॉच आप देख सकते हो एयर के अंदर भी रीडिंग शो कर देती है। तो ये वाले जो फीचर्स है जैसे कि heart rate, blood pressure, blood oxygen, ये सभी फेक है और इनके ऊपर आप बिल्कुल भी रिलाई नहीं कर सकते। उसके बाद है नेक्स्ट ऑप्शन फ़ोन बुक का, कॉन्टैक्ट्स वगैरह सिंक कर सकते हो। उसके बाद है मैसेज जिसके अंदर फ़ोन के नोटिफिकेशन मिल जाएंगे। उसके बाद है डायलर का ऑप्शन और डायलर से किसी को भी कॉल्स वगैरह प्लेस कर सकते हो। तो यहाँ पे सैंपल के लिए मैं आपको एक कॉल करके बताता हूँ।
एयरटेल में आपका स्वागत है। एयरटेल फाइव जी प्लान सात नाइन है। प्रीपेड संबंधित जानकारी के लिए एक दबाएं। एक्सट्रीम फाइबर और फिक्स लाइन के लिए दो दबाएं। पोस्टपेड।
वैसे तो आपको आइडिया लग ही गया होगा, पर फिर भी आपको बता देता हूँ कि इस वॉच की स्पीकर क्वालिटी मेरे को बहुत बेकार लगी, क्योंकि पहली बात तो ये लाउडनेस कम है और जब आप वॉल्यूम बढ़ाते हो फ़ोन से तो फिर स्पीकर फटने लग जाता है। तो कॉलिंग से रिलेटेड आपको प्रॉब्लम होगी, डेफिनेटली होगी, क्योंकि इसकी स्पीकर क्वालिटी बहुत बकवास है। बाकी नेक्स्ट यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल जाएगा रनिंग का, और रनिंग यहाँ पे आप कर सकते हो और ये वॉच बेसिकली आपकी कैलोरीज वगैरह बर्न कर कितनी हो रही है वो बता देगी। और ये इसकी एक्यूरेसी मतलब ठीक ठाक ही आती है, उतना आप रिलाई नहीं कर सकते। उसके बाद है यहाँ पे बेसिक जो स्पोर्ट्स मोड होता है वो सभी प्रोवाइड किए हुआ है। वेदर आप देख सकते हो, स्लीप मॉनिटर प्रोवाइड किया हुआ है, पर ये एक्यूरेटली कैलकुलेट नहीं करता है और स्लीप मॉनिटर भी अच्छे से वर्क नहीं करता है। उसके बाद नेक्स्ट है लुकिंग फॉर, तो बेसिकली ये फाइंड डिवाइस का ऑप्शन है। उसके बाद है म्यूज़िक, और क्योंकि इस वॉच के अंदर स्पीकर अवेलेबल है तो आप म्यूज़िक वॉच के अंदर ही सुन सकते हो, पर आप जानते ही हो कि स्पीकर की क्वालिटी कैसी है, तो मेरे को ज़्यादा कुछ बोलना नहीं है। उसके बाद है नेक्स्ट यहाँ पे रीसेट का ऑप्शन, फिर है मेन्यू स्टाइल जो कि मैं आपको बता ही चुका हूँ। उसके बाद है रिमोट कैप्चर का फीचर, फिर है स्टॉप वॉच, तो यहाँ पे आप स्टॉप वॉच को मैन्युअली स्टार्ट स्टॉप कर सकते हो। उसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन प्रोवाइड किया है यहाँ पे इसके एप्लीकेशन का क्यूआर कोड, और मोर पे जाके पहला फीचर है यहाँ पे सीरी वाला। तो बेसिकली अगर आपके पास आईओएस है तो सीरी फीचर इनेबल हो जाएगा, और अगर एंड्रॉयड है तो गूगल असिस्टेंट वाला फीचर ऑन हो जाएगा। उसके बाद है यहाँ पे देखिए ये सीरी ऑन हो गया।
Okay, I found this on the web for.
बाकी नेक्स्ट यहाँ पे ऑप्शन मिल जाएगा अबाउट सेक्शन का, और अबाउट में यहाँ पे डिटेल्स प्रोवाइड की हुई है। बाकी आपको एक सीक्रेट सेटिंग बताता हूँ जो कि ऑलमोस्ट हर वॉच के अंदर वर्क करती है। इसके अंदर चेक कर लेता हूँ कि करती कि नहीं करती। यहाँ पे मैं लॉन्ग प्रेस करता हूँ, ओके लॉन्ग प्रेस करके तो कुछ नहीं हो रहा। बाकी यहाँ पे टैप करके देखते हैं कंटिन्यूसली। नहीं, इसके अंदर वो वाली सीक्रेट सेटिंग वर्क नहीं कर रही है। बेसिकली ऐसे करते हैं ना तो फैक्ट्री मोड ऑन हो जाता है, इस वॉच के अंदर नहीं हो रहा। इसके लिए आई थिंक कोई सीक्रेट कोड लगेगा, वो मैं बाद में बताऊंगा। बाकी नेक्स्ट यहाँ पे ऑप्शन मिल जाएगा सेट लैंग्वेज का, फिर है सेट टाइम का। वॉच के अंदर ही टाइम सेट कर सकते हो, ये काफ़ी अच्छी बात है, तो आपको बार बार फ़ोन से कनेक्ट नहीं करना पड़ेगा। उसके बाद है सेट डेट का ऑप्शन, फिर है बैकलाइट, और उसके बाद है बैक टू डायल। यहाँ से आप वॉच फेसेस चेंज कर सकते हो। उसके बाद है यहाँ पे ऑप्शन फेसबुक, ट्विटर और व्हाट्सएप का। तो बेसिकली अगर आपके पास व्हाट्सएप के नोटिफिकेशंस वगैरह आएंगे तो फिर व्हाट्सएप वाले एप्लीकेशन के अंदर शो हो जाएंगे। उसी तरीके से फेसबुक और ट्विटर वाले भी नोटिफिकेशन रेस्पेक्टिवली इनके एप्लीकेशंस के अंदर शो हो जाएंगे। तो यहाँ पे ये सभी फीचर्स प्रोवाइड किए हुए हैं इस स्मार्ट वॉच के अंदर। प्राइसिंग है इसकी मीशो पे आई थिंक मैंने 350 में ख़रीदा ही था, तो हाँ ठीक है आप ख़रीद सकते हो क्योंकि प्राइस रेंज काफ़ी ज़्यादा कम है। पर मैं यही रिकमेंड करूँगा थोड़ा सा अपना बजट बढ़ाओ, मतलब 350 के आसपास अच्छी वॉच आप नहीं कर सकता एक्सपेक्ट, इस टाइप की एक्सपेक्ट कर सकते हो। तो 350 के हिसाब से तो डेफिनेटली वर्थ इट है, पर मेरे हिसाब से आपको थोड़ा सा बजट बढ़ा के हज़ार या बारह सौ रुपये तक की भी बहुत अच्छी अच्छी वॉचेस आती है वो ले सकते हो। उसके भी रिव्यूज़ आप मेरे चैनल पे चेक कर सकते हो। बाकी कमेंट करके बताना कि कैसा लग रही है स्मार्ट वॉच। ये था मेरा आज का ऑनेस्ट ओपिनियन। उम्मीद है आज का वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर से करना। मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।